नमस्ते दोस्तों मैं समीर गोयल यूट्यूब पर जैपुर्द पिंक सिटी चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ आज की क्राफ्ट वर्क्शॉप में मैं पानी की बोतल में फवारा चलाना सिखाऊंगा यह एक बहुत ही मज़ेदार क्राफ्ट आइडिया है जिसकी मदद से आप बच्चों को एर प्रेशर और फ्लूइड मेकानिजम के आधारबूत सिद्धान बड़ी आसानी से समझा सकते हैं इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक प्लास्टिक की बोतल, दो नलियां, एक बड़ा प्याला, एक पानी का जग और खाने में काम आने वाला रंग सबसे पहले बोतल के ढकन में दो छेद कर लिजिए ताकि इनमे से हम बोतल में दो नलियां डाल सकें इस ढकन के एक छेद में पहली नली डालिए और इसे इतना आंदर तक गुसाईए कि यह है लगबग बोतल के बीच में पहुंच जाए बोतल में फंवारा इसी नली से निकलेगा अब ढकन के दूसरे छेद में दूसरी नली डालिए और इसे सिर्फ इतना अंदर तक डालिए कि यह है बोतल की गर्दन तक पहुँच सके अब यह मैं टेबिल पर एक पानी से भरा जग रख रहा हूं और इसमें खाने वाला रंग डाल रहा हूं इधर यह है एक प्याला मैंने फर्श पर रख दिया है जिसमें हम पुमवारे से निकलने वाला पानी इकठा करेंगे अब इस बोतल को मैं सादा पानी से एक तीहाई भर रहा हूं अब इसका ढकन बंद कर देते हैं यदि आपको इसमें कहीं लीकेज दिखाई पड़े जैसे या डाकन में या एक छेदों पर तो उसे किसी टेप या किसी अच्छे गोंद जैसे प्विक फिक्स वववववारा से अच्छी तरह एर टाइट बंद कीजिए अब आप अपने दोस्तों को आश्चरत चकित करने के लिए एक जादूई फववारे के साथ तयार हैं तो आईए शुरू करते हैं ये हमारा जादूई फववारा ये है ड्रेनेज वाला पाइप मैंने इस प्याले में डाल दिया है ताकि फववारे से निकलने वाला पानी हम इस प्याले में इकठा कर सकें अब ये है फववारे वाली नली का दूसरा सिरा मैंने पानी के जग में डाल दिया है बस इंतजार की घड़िया अब यहां खतम होती है धीरे से अपनी इस बोतल को उल्टा कीजिए और देखिये विज्ञान का चमतकार वाओ कितना मज़ेदार रंगीन फंवारा चल पड़ा है वो भी बिना किसी बिजली और पंप के लेकिन ये चमतकार हुआ कैसे आखिर इसके पीछे कौन सा विज्ञान काम कर रहा है और जो उपकरण मैंने यहां काम में लिए क्या आप उनका स्पैसिफिकेशन जानना चाते हैं यदि हाँ तो इन सभी सवालों के उत्तर पाने के लिए आप मेरी वेबसाइट जैपुर्दपिंक सिटी डाट कॉम विजिट कीजिए हर शुकरवार मेरे नए और रोचब क्राफ्ट आइडियास देखते रहने के लिए मुझे यूट्यूब पर जैपुर्दपिंक सिटी चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए झोसरो कीजिए 151 से यूट्पिंक सकते रहने के लिए मेरे बार जैपूब पर सब्सक्राइग को